कल मैंने इसी चैनल पर इस वीडियो को अपलोड किया था जिसमें मैंने क्लियर आपको समझाया था, यदि आपको आईपीएल 2024 के अंदर कुछ बड़ा करना है, अपने चैनल को ग्रो करना है, अपने चैनल पर ज्यादा व्यूअरशिप लानी है, अपने चैनल पर ज्यादा एक्टिव ऑडियंस लानी है, अपने चैनल की अर्निंग दुगनी करनी है, तो आपको एक ऑफिशियल आपके चैनल के नाम से फैन पेज बनाना, एक Facebook Page बनाना आपको बहुत जरूरी है। यदि आप एक cricket के यूट्यूबर्स हैं, कल मैंने क्लियरली आपको इस वीडियो के अंदर समझाया था। यदि आपने नहीं इस वीडियो को देखा है तो जरूर देखिए, पूरा डिटेल के साथ में बताया है कि आपको Facebook Page क्यों बनाना जरूरी है यदि आप आईपीएल 2024 के अंदर कुछ बड़ा करना चाहते हैं। और दोस्तों मैंने यह भी बताया था इस वीडियो में आखिर आप कैसे सिर्फ और सिर्फ एक दिन के अंदर 5000 फॉलोवर्स आप पूरे कर सकते हैं। पूरे डिटेल के साथ में बताया है, इस वीडियो को जरूर देखिए। और दोस्तों आपने इस वीडियो को यदि देखा है तो क्लियरली मैंने भी कल एक अपना ऑफिशियल Facebook Page है उसको बना लिया है और एक दिन में ही 5000 फॉलोवर्स है उसको मैंने कंप्लीट करके दिखाया है। इस वीडियो में सारा प्रूफ आपको मिल गया। अब दोस्तों देखिए, मैं आपसे पॉइंट की बात करना चाहता हूं, मुद्दे की बात करना चाहता हूं जो कि आपके लिए, आपके चैनल की ग्रोथ के लिए जरूरी है। दोस्तों देखिए, इस बात को समझिए कि ज्यादातर यूट्यूबर्स क्या करते हैं कि जैसे कि इस वीडियो को मैंने अपने चैनल पर अपलोड कर दिया कि आपको एक Facebook Page बनाना है। अब बहुत सारे cricket के यूट्यूबर्स हैं, Facebook Page बनाना एकदम लग जाएंगे, फेसबुक वो रात के ही हो सकता है क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों गलती नहीं करना है। दोस्तों क्या होता है, बहुत सारे जो cricket के यूट्यूबर्स स्टार्टिंग में इस प्रकार की गलती करेंगे। मैं आपको एक गलत जो Facebook Page है उसको मैं बताना चाहता हूं, उसके माध्यम से मैं इंपॉर्टेंट चीज है वो मैं आपको समझाना चाहता हूं। गौर से देखिएगा एक एक चीज। इसके लिए मैं जाता हूं अपने Facebook Page पर। हालांकि दोस्तों ये मेरा Facebook Page है, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, संतोष सिंह के नाम से मेरा Facebook Page है। हालांकि मैंने ब्रैकेट में tech Dhamal भी लिख दिया है। कल ही मैंने इसको बनाया था, जल्दी से इसको जाइएगा और फॉलो जरूर करिएगा। समझ में आ गया। अब दोस्तों मैं आपको एक ऐसा Facebook Page बताने के लिए जा रहा हूं जिस पर ज्यादातर नए यूट्यूबर्स गलती करते हैं, और ऐसा यदि आपने Facebook Page बना लिया तो आपका Facebook Page बनाने का कोई मतलब नहीं निकलेगा, आपका Facebook Page पूरी तरीके से बर्बाद हो जाएगा। इसके लिए मैं डायरेक्टली जाना चाहता हूं अपने फेसबुक के सर्च बार में, और यहां पर एक मैं Facebook Page का नाम लिखता हूं, उसका नाम है गोलू गॉड। जैसे ही दोस्तों मैं गोलू गॉड के नाम से सर्च करता हूं, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं आपको एक Facebook Page नजर आ रहा होगा। नाम के तौर पर और नंबर के तौर पर आप यहां पर क्लियर देख सकते हैं बावन हजार फॉलोवर हैं। कितने हैं? बावन हजार फॉलोवर हैं, और ये बंदा किसी को भी फॉलो नहीं करता। अब देखिए दोस्तों, यहां पे आप फॉलोवर देख के तो इंप्रेस हो जाओगे कि इस बंदे पर बहुत ज्यादा फॉलोवर्स है, इसकी व्यूअरशिप तगड़ी है, पैसा ये तगड़ा कमाता है, जबकि ऐसा नहीं है। इस बंदे ने वही गलती की है जो कि आप अपने चैनल पर करते हैं, और ज्यादातर आप भी अभी भी जब Facebook Page बनाएंगे वही गलती करेंगे। अब देखिए इसकी गलती बताइए, बताता हूं मैं आपको। दोस्तों यदि आप नीचे की साइड में जाओगे तो यहां पे क्लियर आप देख सकते हैं, यहां पे काफी सारे आपको cricket के जो फोटोज है ये अपने चैनल पर अपलोड करता नजर आएगा। यहां पे आप क्लियर देख सकते हैं।
जैसे यहाँ पे नीचे की साइड में जाएंगे काफी सारे आपको cricket के फोटोज ये बंदा है यहाँ पे नजर आपको अपलोड करता आएगा। समझ में आ रहा है। अब देखिए ये बंदा गलती यहाँ पे क्या कर रहा है। अब इसके फोटोज देख के तो आपको अंदाजा लग गया होगा कि ये जो Facebook Page है वो कैसा है, cricket का Facebook Page है, जबकि दोस्तों ये बिल्कुल ऐसा नहीं है। अब मैं आपको बताता हूं इसका फेसबुक कैसा है। मैं इसके वीडियो में जाता हूं और वीडियो में जाने के बाद यहां पर मोर पर क्लिक करता हूं। जैसे मोर पर क्लिक करेंगे मैं इसके फोटो दिखाता हूं। पहले तो मैं फोटो दिखाता हूं। दोस्तों आप यहां पे क्लियर देख सकते हैं मैक्सिमम इस बंदे ने अपने चैनल पर cricket की जो फोटोज है वो अपलोड की है। किसके? Cricket के। आप अच्छी तरीके जानते हैं अभी वर्ल्ड कप चल रहा था, काफी ज्यादा cricket के फोटोज थे वो वायरल हो रहे थे, पोस्ट भी वायरल हो रही थी। इस बंदे ने यहाँ पे काफी सारे पोस्ट हैं वो किए हैं और इस बंदे की काफी पोस्ट वायरल भी हुई है। अब दोस्तों देखिए यहां पर इसने गलती नहीं की, गलती कहां की है वो मैं आपको बताता हूं। जैसे मैं इसके रील्स पर क्लिक करता हूं और मैं आपको रील्स दिखाता हूं, सबसे पहले रील्स देखिए ये बंदा रील्स कैसी डाल रहा है। ये वीडियो तो यहाँ पे सॉरी फोटो तो यहाँ पे cricket की डाल रहा है, लेकिन रील्स यहाँ पे अपनी खुद की डाल रहा है। अब देख खुद की रील्स डालेगा तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कोई रील्स तो इसने सांप की डाली हुई है, कोई रील्स यहाँ पे इसने भगवान की डाली हुई है, कोई रील्स यहाँ पर मोटिवेशनल डाली हुई है, कोई रील्स इसने बागेश्वर बाबा की डाली हुई है। यानी कि इस बंदे ने अपने Facebook Page को पेज नहीं समझा, इस बंदे ने भाई कुकर प्रेशर कुकर समझ लिया है जिसमें हम खिचड़ी बनाते हैं। क्या बनाते हैं? खिचड़ी बनाते हैं। तो इस बंदे ने भाई यहां पे अपने पेज को क्या बना लिया, खिचड़ी बना लिया, मिक्स्ड कंटेंट यहां पे कर लिया है। मिक्स्ड कंटेंट की वजह से इसके चैनल पर बावन हजार फॉलोअर्स है, बावन हजार फॉलोअर्स सारे के सारे डेड फॉलोअर्स है। दोस्तों यहां पे आपको यह गलती नहीं करनी है, आपको अपने चैनल पर जो भी Facebook Page का नाम रखना है सबसे पहले अपनी कैटेगरी का होना चाहिए। किसका होना चाहिए? कैटेगरी का। दूसरा, जो भी आप यहां पे अपलोड कर रहे हैं एक कैटेगरी के आपको कंटेंट अपलोड करना है। यदि आपको cricket का यदि Facebook Page बनाना चाहते हो तो केवल cricket का ही यहां पे फोटो, रील्स, वीडियो जो भी आपको अपलोड करना है सिर्फ और सिर्फ cricket का करना है। अब दोस्तों इससे फायदा क्या होगा? देखिए इस बंदे ने फोटो तो cricket की अपलोड की है, लेकिन वीडियो ये अनाप शनाप कर रहा मिक्स्ड कंटेंट का। अब देखिए क्या होता है, कई बार मान के चलिए इसने सांप का वीडियो डाला और ये वायरल हो गया, तो इस बंदे का जब सांप का वीडियो वायरल होगा तो ऑब्वियसली इसके फॉलोअर्स भी बढ़ेंगे। तो जो बंदा सांप के वीडियो देख के वही फॉलो करेगा तो उसको चाहिए क्या, सांप वाले वीडियो, लेकिन डालिए क्या रहा है, cricket के फोटोज, तो उसके लिए वो वाले फेवर वाले भी फोटो रहेंगे क्या? नहीं रहेंगे। ये गलती आपको नहीं करनी है, समझ में आ गया? पहली बात तो ये। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं वो सबसे इंपॉर्टेंट पेज जो कि शायद आपके लिए बहुत जरूरी है, इस, इस आ, वो पेज मैं सर्च करना चाहता हूं, इसके सर्च बार में गया। अब दोस्तों देखिए ये रहा वो ऑफिशियल पेज जैसा कि आपको बनाना है। यहां पर cricket के नाम से आप क्लियर देख रहे हैं। देखिए cricket बंदे ने, ये मेरा दोस्त आप अच्छी तरीके से जानते हैं, इस बंदे ने अपना ओरिजिनल जो Facebook Page है वो बनाया है और देखिए सारा cricket का ही ये फोटो है वो अपलोड कर रहा है। किसका कर रहा है? Cricket का।
देखिए यहाँ पे सारे के सारे फोटोज आप देख सकते हैं, आपको cricket के ही मिलेंगे। एक नहीं मैं काफी सारे फोटोज आपको दिखा दूंगा, सारे के सारे cricket के ही फोटो मिलेंगे। अब देखिए मैं वीडियो भी आपको दिखाता हूं। इस मोर पर क्लिक किया, जैसे मैं यहाँ पे मेंशन पर क्लिक करूंगा, देखिए यहाँ पर cricket के इस बंदे ने न्यूज यहाँ पे कर रखी है। हालांकि इस बंदे ने यहाँ पे कोई ज्यादा फोटो वीडियो वगैरह ज्यादा अपलोड नहीं किए। जैसे मैं वीडियो पर क्लिक करूंगा, देखिए दो ही वीडियो इस बंदे ने अपने चैनल पर डाले हैं, लेकिन वो भी cricket के ही डाले हैं। अब देखिए इस बंदे को अपने इस पेज से फायदा क्या हुआ, फायदा मैं आपको बताना चाहता हूं। मेन चीज होती है फायदा, ठीक है। अब देखिए जैसे कि मान के चलिए इसके यदि आप फोटोज पर जाते हैं, पोस्ट पर जाते हैं और काफी सारी आपको पोस्ट मिल जाएंगी जो कि इसकी काफी ज्यादा वायरल हुई है, बहुत सारी 5000 10000 आपको लाइक मिल जाएंगे, इस प्रकार की वायरल हुई, आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। अब जैसे मान के चलिए ये जो पोस्ट है इसकी वायरल हो गई, इसके पोस्ट के माध्यम से मान के चलिए कम से कम 500 या 1000 इसके फॉलोअर्स बढ़ गए। अब जो फॉलोअर्स बढ़े उसको कंटेंट कौन सा पसंद है, cricket का, और इसका ऑफिशियल पेज है ये किसका है, cricket का। समझ में आ रहा है। अब देखिए cricket के साथ साथ में ये हर पोस्ट पर बंदा अपना ऑफिशियल Telegram Channel का लिंक भी यहां पे शेयर कर रहा है, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब इसको फायदा क्या होगा, फायदा यहां पे ये होता है कि जो बंदा cricket के फोटोज पसंद करता है, लाइक करता है, देखता है, अपना यहां पर रिएक्शन देता है, ऑब्वियसली उस बंदे को यहां पे cricket का ही कंटेंट पसंद है। अब जो बंदे को cricket कंटेंट पसंद है, यदि वो इसका टेलीग्राम का लिंक यदि वो देखेगा तो डेफिनेटली वो अंदाजा लगा लेगा यहां पर भी cricket का ही कंटेंट अपलोड करता होगा, तो उस पर लिंक पर क्लिक करेगा। जैसे क्लिक करेगा वो Telegram Channel पर पहुंच जाएगा। समझ में आ रहा है? जैसे ही Telegram Channel पर पहुंचेगा वहां पर भी उसको फॉलो कर देगा, सब्सक्राइब कर देगा, वहां पर भी इसके सब्सक्राइबर बढ़ रहे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो पहला फायदा तो इसका मिला रीच का। ओरिजिनल यदि आप सही तरीके से अपने चैनल पर Facebook Page बनाते हैं और सही ठीक तरीके से उसमें कंटेंट भी आप अपलोड करते हैं, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आपको एक प्रॉपर रीच का एक यहां पे फंडा मिल गया। अब पहला रीच का तो आपका टेलीग्राम का मिल गया, दूसरा रीच कैसे बढ़ेगा? दूसरा रीच बढ़ेगा आपका यूट्यूब चैनल का। अब जैसे कि मैं यदि इसके आ, मैं आपको इसका मेन प्रोफाइल बता दूं थोड़ा सा, देखिए जैसे मैं आपको मेन प्रोफाइल बत, बताता हूं आपका, तो यहां पे क्लियर देख सकते हैं इस बंदे ने अपने चैनल के नाम से ही अपना Facebook Page बनाया है। जैसे cricket के नाम से इसका यूट्यूब चैनल और cricket के नाम से इसका यहाँ पे पेज बना हुआ है। अब जिस बंदे को वीडियो देखना पसंद है वो यूट्यूब के सर्च बार में जाएगा और क्या करेगा, cricket के नाम से भाई इसका पेज है वो सर्च करेगा। जैसे ही सर्च करेगा भाई इसका वीडियो मिल जाएगा। और दोस्तों मैं आपको सर्च करके दिखा देता हूं, यूट्यूब पर डायरेक्टली जाके देखिए सर्च बार में गया और सर्च बार में जाके यहां पर मैं cricket लिखूंगा, क्या लिखूंगा, cricket. जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूं भाई इसके सब्सक्राइबर देखिए सवा दो लाख सब्सक्राइबर हो दो लाख सत्ताईस हजार यहां पर सब्सक्राइबर हो रहे हैं। और एक एक वीडियो पर व्यू देखिए आपके पच्चीस हजार, पचास हजार, लाख, डेढ़ लाख इस प्रकार के व्यू मिलेंगे। समझ में आ रहा है? अब इस प्रकार के व्यूज क्यों आ रहे हैं, मैं आपको वो चीज बताना चाहता हूं। आप में से मैक्सिमम यूट्यूबर मेरी जो बात है वो समझ ही नहीं पा रहे हैं कि मैं आपको कहना क्या चाह रहा हूं।
मैं आपको कहना यह चाह रहा हूं, यदि आप अपना अच्छा सा Facebook Page बना लेते हैं, समझ में आ रहा है, तो दोस्तों आपका बहुत ज्यादा फायदा है। रीच आपको तीन गुना मिलेगी। पहला, इसकी रीच कहां से मिल रही है? Facebook से डायरेक्टली टेलीग्राम पर। दूसरी, इसको रीच कहां मिल रही है? Facebook से डायरेक्टली यूट्यूब पर। समझ में आया? जो बंदा यूट्यूब पर इसके वीडियो देखेगा वो डायरेक्टली Facebook पर जाएगा। तो यहां पर डायरेक्टली इसको तीन तीन प्लेटफॉर्म मिल रहा है, इसका चैनल ग्रो करेगा कि नहीं करेगा? समझ में आ रहा है? और देखिए यहां पे ये करता क्या बंदा, जो पोस्ट ये बनाता है बस वो वही पिक्सल ऐप पर जाके थोड़ा सा फोटो वोटो ऐड करके टेक्स्ट लिख के अपने Facebook Page पर अपलोड कर देता है, और यहां पे वीडियो जो बनाता है वो अपने चैनल पर अपलोड कर देता है। और मैं तो यह कहता हूं आपसे, यदि आप अच्छा सा Facebook Page बना लेते हैं ना, तो जो वीडियो आप अपने चैनल पर अपलोड कर रहे हैं वो Facebook Page पर भी आपको अपलोड करना है, वहां पर भी आपको वीडियो है जो वायरल होगा। समझ में आ रहा है कि नहीं यार? ये चीज आपको अपने Facebook Page पर करनी है दोस्तों। ये करोगे तो दोस्तों आपका जो Facebook Page है वो रॉकेट की तरह दौड़ेगा और आपका यूट्यूब चैनल भी दौड़ेगा, क्योंकि आपके पास रीच के ऑप्शंस बढ़ जाएंगे, आपके पास ऑडियंस के ऑप्शंस है वो बढ़ जाएंगे। और सबसे खास बात यह है कि आपके पास एक्टिव ऑडियंस का जो ऑप्शंस है वो आपके पास आ जाएंगे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? इसलिए दोस्तों मैं आपसे कहना चाहता हूं, आपको Facebook Page बनाना है। यदि आप आईपीएल 2024 के अंदर कुछ बड़ा करना चाहते हैं दोस्तों, सिखाऊंगा मैं आपको, एक एक चीज मैं आपको सिखाऊंगा। जो भी आपका डाउट्स है, Facebook Page बनाने में कोई प्रॉब्लम आ रही है, सेटिंग में कोई प्रॉब्लम आ रही है, इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपकी एक एक सेटिंग पर वीडियो बनाऊंगा। किसमें? एक एक सेटिंग्स पर। और दोस्तों ये रहा मेरा Facebook Page, इसको डायरेक्टली फॉलो कर लीजिए। यहां पर मैं डायरेक्टली लाइव आया करूंगा हर दो से लेकर तीन दिन में। अभी दोस्तों मैं लाइव कहां पर आता हूं? डायरेक्टली Telegram Channel पर। किस पर? Telegram Channel पर। आप सभी को पता है, मैं Telegram Channel पर एक दिन लाइव आया करूंगा, दूसरे दिन मैं Facebook Page पर लाइव आया करूंगा। जो भी आपकी क्वेरीज है, जो भी आपके डाउट्स है, जिस भी टॉपिक से रिलेटेड आप वीडियो चाहते हैं, डायरेक्टली आपको Facebook Page पर वीडियो भी मिलेंगे और Facebook Page पर मेरा लाइव भी मिलेगा, मेरा प्रेजेंस भी मिलेगा। समझ में आ रहा है? तो दोस्तों मैंने तो आपको सब कुछ वो दे रखा है जो कि आपकी चैनल के लिए जरूरी है। अब करना आपको है। मेन दोस्त दोस्तों जीतता वही है जो सीखता है, एक्शन आपको लेना है। समझ में आ रहा है दोस्तों? यूट्यूब पर सबसे जो इंपॉर्टेंट फंडा होता है वो रीच का होता है, और रीच मुझे लगता है जो Facebook है सबसे ज्यादा दे रहा है। इस बात को आपको समझना होगा कि प्रेजेंट टाइम में जितने यूट्यूब पर ऑडियंस है दोस्तों, मैं आपको बता दूं, यूट्यूब से कम से कम दो से लेकर तीन गुना ज्यादा ऑडियंस Facebook पर है। Facebook पर वो बंदा भी है जिसका ठीक से चैनल भी नहीं है। समझ में आ रहा है? यूट्यूब पर अब वो बंदा भी आपको Facebook पर मिल जाएगा। एक एक पोस्ट पर करोड़ों की व्यूज, करोड़ों का एक रिएक्शंस आपको Facebook पर मिल सकते हैं। दोस्तों कोई भी बड़ा Facebook पर पेज देख लीजिए, ये Facebook पर 20 मिलियन, 30 मिलियन, 40 मिलियन व्यूज आना कोई बड़ी बात नहीं है, आम बात होती है। हालांकि मैं बात ये बड़ी कर रहा हूं, लेकिन जब आप अपने चैनल पर काम करेंगे, Facebook Page पर काम करेंगे ना, तो दोस्तों आपको ये खुद ही रियलाइज हो जाएगा कि Facebook कितना बड़ा ऑडियंस का हब है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो दोस्तों जल्दी से जाइए, मेरे इस चैनल को फॉलो करिए। यदि आप सीखना चाहते हैं, यदि आप आगे बढ़ना चाहते हैं, आईपीएल 2024 को यदि अपना बनाना चाहते हैं, तो जल्दी से Facebook Page पर जाइए और फॉलो करिए। इस Facebook Page का लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।